हेलो ऑल, आपको इस वीडियो में स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है PCI, physical cell identity. ये होता क्या है आज हम यही डिस्कस करेंगे। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Physical cell identity is an identification of a cell at physical layer. जो भी हमारी सेल होती है, जहां से भी हमें सिग्नल मिल रहा होता है, उसका आइडेंटिफिकेशन फिजिकल लेयर पे जो होता है उसको हम फिजिकल सेल आईडी बोल देते हैं। अब ये कैलकुलेट कैसे होती है ये हम डिस्कस करेंगे। हमें पता कैसे चलेगा कि PCI क्या है, क्या वैल्यू आ रही है PCI की, तो हमें पता कैसे चलेगा। अब आपने दो सिग्नल सुने होंगे, PSS और SSS, primary synchronization signal, secondary synchronization signal. अब जो PSS होता है इसके अंदर हमारे जो है तीन सीक्वेंसेस होते हैं, थ्री डिफरेंट सीक्वेंसेस, जिसको हम फिजिकल लेयर आइडेंटिटीज भी बोलते हैं। 0, 1 एंड 2, 0 से 2 तक इसकी तीन वैल्यूज हो सकती हैं, 0, 1 और 2। SSS के अंदर हमें मिलती है physical layer cell identity groups. इसके अंदर हमें ग्रुप्स मिलते हैं 0 से लेकर 167 तक, तो टोटल 168 डिफरेंट सीक्वेंसेस हमको मिल जाते हैं। तो अब ये डायग्राम अगर आप देखें, इसको मैंने डायग्रामेटिक फॉर्म में दिखाने की कोशिश की है। जो हमारे सेकेंडरी सिंक्रोनाइजेशन सिग्नल हैं वो होते हैं 0 to 167 और जो प्राइमरी होते हैं वो 0 1 2 की वैल्यू होती है। जैसे हर सेकेंडरी सिंक्रोनाइजेशन के कॉरेस्पॉन्डिंग 0 1 2 ये तीन फिजिकल लेयर आइडेंटिटीज हो सकती हैं। तो जैसे इस 0 के कॉरेस्पॉन्डिंग ये 0 1 2, ऐसे ही 0 1 2 0 1 2 0 1 2 ऐसे ये होती जाती हैं। तो जो फिजिकल लेयर सेल आईडी होती है वो हो जाती है, अगर आप इसको 168 इंटू 3 कर दें तो आपको 504 वैल्यूज मिलेंगी। तो 0 2 हो गई 503, तो ये हो गई टोटल 504, 168 इंटू 3। तो इस तरह से आपको ये मिला फिजिकल लेयर सेल आईडी। तो ये आपको इतनी सारी वैल्यूज मिल गई। ये PSS और SSS की हेल्प से ही जो हम डिकोड कर पाते हैं कि भाई हमारी फिजिकल लेयर सेल आईडी कौन सी है। तो ये हमें पता चल जाता है कि कौन से सेल से सिग्नल आ रहा है और हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि भाई कौन सी PCI है, उसकी वैल्यू क्या है। अगर बहुत सारी PCI मतलब बहुत सारी सेल आईडी ट्रांसमिट कर रही है तो सबकी अलग अलग PCI होनी चाहिए, ताकि हमें पता रहे कि हमारा UE कहाँ से सिग्नल रिसीव कर रहा है। तो इसका फॉर्मूला भी होता है PCI equal to PSS plus 3 into SSS। PSS हो गया प्राइमरी सिंक्रोनाइजेशन सिग्नल जो भी है, plus 3 into secondary synchronization signal. तो इससे ये जो वैल्यूज हैं ये निकलेंगी और हमें मिल जाएगी हमारी PCI। तो ये होती है फिजिकल सेल आइडेंटिटी PCI। ये कैसे कैलकुलेट होती है इसकी, जैसे 0 to 167 हमारे ग्रुप्स होते हैं जो कि SSS से मिलते हैं, 0 1 2 ये हमारी फिजिकल लेयर आइडेंटिटीज होती हैं जो कि PSS से मिलती हैं, और इनको जब हम कॉम्बिनेशन करते हैं तो हमें total 504 physical layer cell ID मिल सकती हैं टोटल। तो जो इसका फॉर्मूला होता है PCI equal Equal to PSS plus 3 into SSS, ये होता है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आने वाले जो भी मैं वीडियोस डालूंगा वो सब आपको नोटिफिकेशन आता रहे और आपको मेल पे भी मिलते रहे। और अगर कोई आपका सजेशन है, कोई इम्प्रूवमेंट आप चाहते हैं या कोई ऐसा टॉपिक चाहते हैं कि जो मैं उस पर वीडियो बनाऊं, तो आप प्लीज़ कमेंट में मेंशन जरूर कीजिए। Thanks for watching this video.